U P में जन जन की यही पुकार, फिर एक बार बसपा सरकार। जी हां दोस्तों, मैं हूं engineer sneha और आप देख रहे हैं the think. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के लोगों ने अब बहन जी को सी एम बनाने का मन बना लिया है और यही कारण है कि बसपा कार्यकर्ता और पदाधिकारियों के साथ-साथ आम जनता में भी भारी उत्साह है। बहुजन समाज पार्टी के नेता एम एल ए, एम एल सी और एम पी तक बसपा के संगठन को मजबूत करने में जुट गए हैं। आम जनता के उत्साह को देखकर पार्टी से निष्कासित कार्यकर्ता भी अपने आप को रोक नहीं पा रहा। तमाम सारे निष्कासित कार्यकर्ता और नेता, इन्होंने भी अपना पार्टी का प्रचार प्रसार करने का काम शुरू कर दिया है। वहीं आए दिन बसपा में अन्य पार्टियों को छोड़ कई लोग कांग्रेस, बी जे पी और सपा को छोड़कर बहुजन समाज पार्टी में शामिल होने की खबरें अब आम होते जा रही है। इसी बीच बहन कुमारी मायावती जी के दिशा निर्देश के अनुसार कई निष्कासित लोगों को पुनः पार्टी में शामिल किया जा रहा है। वहीं गाजियाबाद के पूर्व जिलाध्यक्ष प्रेमचंद भारती, पूर्व जिलाध्यक्ष रामप्रसाद, इन्हें भी बहुजन समाज पार्टी में पुनः शामिल किया गया। अलीगढ़ की बात ले ले तो दो पूर्व जिलाध्यक्ष और एक मंडल जोन इंचार्ज, इनका भी निष्कासन रद्द हो गया है। गजराज विमल और एडवोकेट तेज सिंह, जो कि दोनों भी पूर्व जिलाध्यक्ष रहे, इन दोनों का भी निष्कासन रद्द हो चुका है और उन्हें पार्टी में प्रवेश मिल चुका है। पूर्व मंडल जोन इंचार्ज रतनदीप सिंह, पूर्व जोन प्रभारी रणवीर सिंह कश्यप और फिरोजाबाद के वरिष्ठ नेता हेमंत प्रताप सिंह, डॉक्टर ज्ञान सिंह, ब्रजेश पाठक, इन तमाम लोगों को बहुजन समाज पार्टी में पुनः प्रवेश मिला है। आपको बता दें कि आगरा के डॉक्टर भारतेंद्र प्रकाश अरुण और विक्रम सिंह, इन्हें भी बहुजन समाज पार्टी में पुनः शामिल किया गया। मथुरा से प्रेमचंद करदम, इंद्रजीत सिंह, प्रीतम सिंह, श्याम सुंदर करदम, रामवीर सिंह, हरिओम प्रधान और कासगंज से राजकुमार जाटव, इन तमाम लोगों का निष्कासन रद्द करके इन्हें बहुजन समाज पार्टी में शामिल कराया गया। यू पी के गुंडा राज और जंगल राज को खत्म करने का तमाम सारे लोगों ने मन बना लिया है और इसीलिए तमाम घर बैठे हुए कार्यकर्ता भी अब बहुजन समाज पार्टी की शासन सत्ता और कानून व्यवस्था को स्थापित करने के लिए काम में जुट गए हैं। इस संदर्भ में आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। बने रहे the think पर। जय भीम, जय भारत।
बहन जी
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।